जंद किरन राजा मदन सैन के किस्से के हम आपको सुना रहे हैं साथियों मदनपूर शहर के इंपर राजा मदन सैन राज किया करते थे जिनकी राणी का नाम नाग देखा जो बहुत पतिवर्ता सील सुभाव की इस्तरी थी राजा मदन सेन उनके राज में एक बार धूमने के लिए वो निकले तो देखा कि एक जगे एक फोटू बेच रहा था सौधा गया जाकर उसके पांस में खड़े हो गए और जाकर देखने लगे वहाँ पर फोटू तो महाँ पर उन्होंने एक चंद किरण नामक लड़की का फोटू देखा उस फोटू पर मोहित हो गए फिदा हो गए वो फोटू उनके हिर्दे में उतर गया तो राजा मदन सेन उसका परीचे कूछते कि ये कौन है कि ये कंचनफुर के राजा नारेन सिंग की लड़की और इसका नाम चंद किरण है उस चंद किरण के फोटू पर आशिक हो जाते हैं घर आये राणी नागवे को बताने लगे कि कुछ भी हो ये जो इस्त्री है जिसका फोटू है जिए लड़की है मुझे इसा हासिर करना है तो राणी नागवे समझाने लगती है कि है पड़मेश्वर है मेरे स्वामी आप दूसरी और के चक्के में मताईए वरना आपका अन्जा बहुत बुरा हो करता है किस तरह से क्या किने लगती मुझा प्रूसरी और के लड़की है सकन हुई नाग तेरा पहतम वाला ढूंग पिया अर कागज की तश्मीर देखे क्यों अकल होगी भंग पिया अर कागज की तश्मीर देखे क्यों अकल होगी भंग पिया अकल होगी भंग पिया अर पीर के करण हो अर पीर के करण नारद जी के कात्य उचाती हुई अकना मुनी उद्या लग जम दगनी की तवियत खाटी हुई अकना भसमा सुर और पारा सर के पोड़ा लाठी हुई अकना विश्णू का अर विश्णू का मन मुहया गया वकिरेर माठी हुई अकना मेरे माती हुई अकना गेर मरत और गेर दीर का अच्छा नासत संगर पिया आगज की तश्वीर देखती हुँ अकल होगी भंगर पिया अकल होगी भंगर पिया अरे रावण भी पुरा कर्म सीपा की क्याल कर्या चहवे था अरे नार अहिल्या संग चंगर मा मेल कर आचावे था माहूस भूप इंदरानी के संग खेल कर आचावे था वो की चक भी अर की चक भी द्रोपती के धर्म ने फेल कर आचावे था फेल कर आचावे था पीब तलक तन ना देखे सें अर इन भी दोंगे धंगर पिया कादज की तश्मीर देख्यों अकल होगी भंगर पिया अकल होगी भंगर पिया अर धक्के खावणी हाँ अर धक्के खावणी हाँ साथ देंस अंग का साथी मिंतर यार नहां मिंतर यार रहे कोन्या अर यार राज बोक ताच मैं जिल की मरे भरतार रहे कोन्या तो दो धेले का अरे दो धेले का हो जागा पिया इजतदार है कोल्या खान पीन ओधन पहरण तक हो जागा तूतंग पिया आगज की तस्वीर देख क्यूं अकल होगी भंग पिया अकल होगी भंग पिया और साथियों चोथी वे अंतिक कणी में वो राणी नाते अपड़े पती राजा मदन सेन को समझाने रखती है कि माराज गैर भीर के उपर ध्यान धरने का मतलब है कि आपका बुरा हस्र हो जाएगा जो आपकी इचता आज है वो कल नहीं रहने की है और लाश्ट कणी में कि इ ए राज करणियां राजा में तो बहुत समाई चाहिए से इज़्जत बंदने अपने हाथो ना लोग हसाई चाहिए से कर पुर्शानत से परजाब वालन जो इसे भलाई चाहिए से तेरा और दूसरा व्याद कर वादियों जो नहीं लुगाई चाहिए से लख बी चंद मेरी एक ना सुनता क्यों हो राकति लूझ पिया सालज की तश्वीर देखते हूँ अकल हो की बंग पिया अकल हो की बंग पिया अगज की तश्वीर देखते हूँ अकल हो की बंग पिया अकल हो की बंग पिया जो दाकार